जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। मैं हूं Mayur Mogre. तो यहाँ पर इंडियन पॉलिटी का कोर्स जो थर्टी फर्स्ट मई से आने वाला था वो एडवांस में मैं लेकर आ गया हूं, तो वो भी वीडियोस अब ऐप पर अवेलेबल है, तो आप देख सकते हो। तो जल्द से जल्द MM Academy App को डाउनलोड कीजिए और जो वीडियोस है एंजॉय कीजिए। क्वालिटी कंटेंट आपको मिल रहा है, तो जो मौका है वो गंवाइए मत, जल्द से जल्द डाउनलोड कीजिए MM Academy App. जो लिंक है आपको कमेंट सेक्शन में पिन की हुई और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आज हम थर्टीथ मई का जो एनालिसिस है वो देखने वाले हैं और लेट हो गया एनालिसिस क्योंकि काफ़ी बार रिकॉर्ड करने के बाद भी जो टेक्निकल इश्यूज़ है वो आ रहे थे, जिससे कि साउंड जो है वो रिकॉर्ड नहीं हो पा रहा था। तो ये मैं अभी फिफ्थ या सिक्स्थ टाइम जो है वो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो अब यहाँ पर जो साउंड है वो रिकॉर्ड हो पा रहा है। तो चलिए यहाँ पर एनालिसिस जो है वो देखते हैं। तर S T I, P S O आणि ए एस ओसाठी नवीन बॅच सुरू होणार आहे Unacademyवर विजय पथ या नावाची। तर कॉम्प्रिहेन्सिव्ह फंडामेंटल बॅच इथे तुम्हाला बघायला मिळणार आहे, जिथे सगळे जे सब्जेक्ट्स आहे, जसं पॉलिटी असो, इकॉनॉमिक्स असो, सी सॅट असो, हिस्ट्री असो, जनरल सायन्स, एन्व्हायरमेंट असो, कुठलेही सब्जेक्ट्स असो, तुमचे पूर्ण कवर होऊन जाणार आणि तुम्हाला जे राज्यसेवा एक्झाम होणार आहे त्यासाठी खूप जास्त हेल्प मिळणार आहे। माझीसुद्धा एक नवीन बॅच सुरू होणार आहे आणि त्या बॅचमध्ये सुद्धा तुम्ही एनरोल करू शकता। तर जर तुम्हाला विजयपथ या बॅचमध्ये एनरोल करायचं आहे, ज्यामध्ये तुम्हाला खूप फायदा मिळेल आणि त्याचबरोबर माझे जे लेक्चर्स आहे, माझे जे लेक्चर्स ऑलरेडी सुरू आहे Unacademyवर, ते सुद्धा तुम्ही एन्जॉय करू शकता। मी करंट अफेअर्सवर खूप सारे कोर्सेस आणलेले आहे आणि पुढे सुद्धा खूप सारे कोर्सेस जे आहे ते येणार आहे। तर जे तुम्हाला कोर्सेस एन्जॉय करायचे असेल तर तुम्हाला लवकरात लवकर सबस्क्रिप्शन घ्या Unacademyचं, जिथे तुम्हाला जे ई एम आय ऑप्शन आहे ते सुद्धा अवेलेबल असणार आहे। तर ई एम आय ऑप्शन सोबत तुम्ही इथे करू शकता आणि तुम्हाला कोड कुठला वापरायचा आहे, M M bin, M M bin हा कोड वापरून तुम्ही जे सबस्क्रिप्शन आहे ते घेऊ शकता टेन पर्सेंट डिस्काउंटवर। तर ई एम आयचा सुद्धा no cost E M I option available आहे आणि बरेचसे जे ऑप्शन्स आहे तुम्हाला वेगवेगळे तिथे बघायला मिळेल। तर लवकरात लवकर सबस्क्रिप्शन घ्या Unacademyचं आणि विजय जे विजयपथ आहे ती बॅचमध्ये एनरोल करा। तो इस वीडियो को आपके सामने प्रेजेंट करूंगा मैं Mayur Mogre. आप मुझे Facebook, instagram पर फॉलो कर सकते हो। पीडीएफ और वीडियो अपडेट्स के लिए आप मुझे telegram पर फॉलो कर सकते हो, लिंक सभी के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। तो आइए यहाँ पर मैप बेस्ड एक्सरसाइज जो है वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर ये जो कंट्री है, ये कंट्री कौन सी है आपको बताना है। तो आपको करना क्या है, वीडियो को पॉज करना है, इस कंट्री के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन लिखना है और फिर वीडियो को रिज्यूम करना है। अब यहाँ पर जब हम एक्सप्लेन सेक्शन देखते हैं तो हमें देखने को मिलता है कि यहाँ पर जो ग्रोथ है वो हमारी स्लो डाउन हो रही है। तो इस स्लो डाउन का जो ग्रोथ है इसके पीछे का कारण क्या है और ये हम किस तरीके से इसे पढ़ सकते हैं, किस तरीके से आकलन कर सकते हैं, इसके बारे में ये सारी चीज़ें जो है वो बात कर रही है। दूसरा, अगर हम यहाँ पर देखें 7.75% आरबीआई बॉन्ड जो है वो यहाँ पर डिसकंटिन्यूड हो रहे हैं। तो यहाँ पर इसकी क्या यहाँ पर कॉजेस है और क्या इफेक्ट हो सकता है, इसे भी हम यहाँ पर जानने की कोशिश करेंगे।
ये वाले आर्टिकल को हम कवर नहीं करने वाले हैं। अगर हम एडिटोरियल पेज और आइडियाज़ पेज देखते हैं तो इसमें हमें कई आर्टिकल जो है वो देखने को मिलते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर जो मोदी जी है उनके द्वारा एक लेटर लिखा गया, इसमें उन्होंने बहुत सारी जो बातें हैं वो कही है। अब इसमें कौन-कौन सी बातें कही है ये आप लोग भी पढ़ सकते हो, क्योंकि एग्जाम ओरिएंटेड जो चीज़ें हैं वो हमें देखने को नहीं मिलती है। लेकिन फिर भी एज ए इन्फॉर्मेशन आपको बहुत सारी जगहों पर ये जो चीज़ है वो मिल जाएगी कि मोदी जी ने किस तरीके के लेटर लिखा है, तो ये आप लेटर जो है वो पढ़ सकते हो। उसी के साथ साथ अगर हम ये वाला आर्टिकल देखते हैं तो ये वाला आर्टिकल जो है बात करता है माइग्रेंट वर्कर्स के बारे में। तो ये वाला आर्टिकल हम अच्छी तरीके से डिस्कस करेंगे क्योंकि इसमें सोल्यूशन ओरिएंटेड जो है वो बात की गई है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये वाला आर्टिकल अगर हम बात करें तो ये वाला आर्टिकल जो इंडिया और चाइना के बीच में जो भी कॉन्फ्लिक्ट्स यहाँ पर हो रहे हैं उसके बारे में जिक्र कर रहा है। अब देखिए यहाँ पर बहुत ज़रूरी है हम सबको ये समझना कि चाइना किस तरीके से बर्ताव कर रहा है। चाइना एक्सपोर्टिंग कंट्री है। अब चाइना यहाँ पर क्या करता है, अपना जो माल है वो यहाँ पर एक्सपोर्ट करता है और उसी के साथ साथ चाइना क्या करता है कि जो भी यहाँ पर प्रॉब्लम्स है, कॉन्फ्लिक्ट्स है, उसे बढ़ाने की भी कोशिश कर रहा है। तो इसीलिए हम सबको यहाँ पर क्या करना चाहिए, हम सबको यहाँ पर जो चाइनीज़ गुड्स है जो हमारे यहाँ पर भी मिलते हैं, हमारे यहाँ पर भी उपलब्ध है, उन्हें यहाँ पर थोड़ा हमें क्या करना चाहिए, रिलैक्स करना चाहिए। मतलब हमें चाइना जो है उसका यहाँ पर जो माल है वो यूज़ नहीं करना चाहिए। अब अगर आप देखो टिकटॉक, टिकटॉक जो है ये अगर हम नहीं भी यूज़ करते हैं तो भी इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन हम यूज़ ना करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन जो चाइना है अगर उसके हाथ से इतना बड़ा मार्केट चला गया तो उससे बहुत बड़ा फ़र्क पड़ेगा। तो इसीलिए ऐसी जो चीज़ें होती है जिसे हम अवॉइड कर सके, देखिए कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो हम अवॉइड नहीं कर सकते हैं, जैसे कि कुछ मशीनरीज होती है जो हमें इंपोर्ट करना ही पड़ेगा, उसके बिना यहाँ पर जो चीज़ें हैं हम मैन्युफैक्चर नहीं कर सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें हम बिल्कुल अवॉइड कर सकते हैं। और इसीलिए जब मोदी जी ने भाषण दिया था, जिस दिन उन्होंने कहा था कि यहाँ पर जो लॉकडाउन है, जिस दिन उन्होंने 20 लाख करोड़ की जो घोषणा है वो की थी, उस टाइम पर उन्होंने कहा था कि हमें सेल्फ रिलायंट बनना ज़रूरी है, है ना, आत्मनिर्भर बनना ज़रूरी है। और इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि लॉकडाउन की वजह से हमारे यहाँ पर जो भी इंडस्ट्रीज़ है उन्हें बहुत बड़ा झटका लगा है। अब इसका क्या यहाँ पर इम्पैक्ट हो सकता है, तो इसके दो इम्पैक्ट हो सकते हैं, या तो ये जो इंडस्ट्रीज़ है कंप्लीटली यहाँ पर ख़त्म हो जाएगी या फिर लोन लेकर कर्जों में चली जाएगी। तो इसीलिए यहाँ पर इन कंपनीज़ को, क्योंकि ये देशी कंपनीज़ है, इन कंपनीज़ को फ़ायदा पहुँचाने के लिए बहुत ज़रूरी है अगर हम स्विच करते हैं हमारी कंपनीज़ के तरफ, अगर हम स्विच करते हैं हमारी जो इंडस्ट्रीज़ है उसकी तरफ, हम जो ब्रांडेड चीज़ें हैं, अब भले ही यहाँ पर ब्रांडेड जो चीज़ें हैं जो एक्चुअल में अच्छी है वो अच्छी है, लेकिन जो हमारे यहाँ पर मिलते हैं उसकी भी क्वालिटी इंप्रूव कब होगी, बट ऑब्वियस है कि जब उनका जो बिजनेस है वो स्ट्रांग चलेगा।
है ना। कोई भी कंपनी अच्छा परफॉर्म कब करती है? जब उसका बिजनेस जो है काफ़ी स्ट्रांग चलता है, जब उसे काफ़ी ज़्यादा मुनाफा होता है। मुनाफा कब होता है? जब ज़्यादा ज़्यादा लोग वो चीज़ें खरीदने लगे। हम यहाँ पर ये सोचकर नहीं खरीदते हैं कि इंडिया में जो चीज़ें हैं वो प्रॉपर क्वालिटी की नहीं है, प्रॉपर क्वालिटी की रहेंगी तब हम खरीदेंगे, लेकिन जब हम खरीदेंगे तब वो क्वालिटी जो है वो इम्प्रूव कर सकते हैं। तो आज हमारे पास मौका है, आज ये मौका है कि हम यहाँ पर इंपोर्ट पर कम और यहाँ पर जो देशी चीज़ें हैं उस पर ज़्यादा निर्भर जो है वो रह सकते हैं और ख़ुद को सेल्फ सफिशिएंट बना सकते हैं, जिससे कि हमारी जो कंपनीज यहाँ पर लॉस में जा रही है उन्हें फिर से प्रॉफिट मेकिंग कंपनी में ला सकते हैं और इसके ज़रिए जो क्वालिटी है वो भी इम्प्रूव करेंगे और उसी के साथ साथ यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, एक सेल्फ रिलायंट कंट्री बन सकते हैं। अब आप देखिए जो पीपीई है वो यहाँ पर क्या हो रहे थे, हम इतने पीछे थे कि हमारे शॉर्टेज हो रही थी, लेकिन अब यहाँ पर हम one of the largest exporter बन के उभरे हैं। मतलब हमारे पास एक क्षमता है और एक क्षमता का हमें यहाँ पर फ़ायदा जो है वो भी उठाना पड़ेगा, लेकिन उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि जो देशी चीज़ें हैं उस पर हमें यहाँ पर स्विच करना पड़ेगा। जो भी चाइनीज़ चीज़ें ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें हम अवॉइड कर सकते हैं उन्हें यहाँ पर अवॉइड करना बहुत ज़रूरी है। तो आइए यहाँ पर फर्स्ट आर्टिकल पर आते हैं जहाँ पर जो स्लो डाउन है उसके बारे में जिक्र किया जा रहा है। अब मैंने आपको कई बार बताया हुआ है कि स्लो डाउन जो है वो क्यों चल रहा है। स्लो डाउन चल रहा है क्योंकि जो चार चीज़ें हैं सबसे इंपॉर्टेंट होती है। अगर हम जीडीपी भी देखते हैं तो चार चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो है कंजम्पशन, लोग जो इकोनॉमी उसमें कंज्यूम कितना कर रहे हैं। दूसरा है इन्वेस्टमेंट, लोग जो इन्वेस्टमेंट है वो कितना कर रहे हैं। तीसरा है गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, गवर्नमेंट कितना खर्च कर रही है। और चौथा है एक्सपोर्ट, नेट एक्सपोर्ट। तो इस तरीके से चीज़ें हमें देखने को मिलती है। अब यहाँ पर आप देखोगे तो कंजम्पशन हो नहीं रहा है क्योंकि लोगों के हाथ में पैसा नहीं है, इन्वेस्टमेंट हो नहीं रहा है क्योंकि कंपनीज को फ़ायदा नहीं हो रहा है तो कहाँ से इन्वेस्टमेंट होगा। गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर कर नहीं रही थी, क्यों? क्योंकि उन्हें भी पैसे नहीं मिल रहे थे ना, उनको कहाँ से पैसे मिलते हैं? टैक्स के जरिए। कंजम्पशन नहीं हो रहा है, जीएसटी नहीं मिल रहा है, पैसा नहीं है तो इनकम टैक्स नहीं मिल रहा है, फिर यहाँ पर एक्सपोर्ट जो है वो भी नहीं हो पा रहा है। तो मतलब इसीलिए हमारी जीडीपी जो है ऑलरेडी नीचे जा रही थी, लेकिन अब यहाँ पर क्या हो रहा है, अब यहाँ पर जो ग्रोथ है और ज़्यादा नीचे होती जा रही है। उसका कारण क्या है? उसका कारण है कोरोना वायरस। कोरोना वायरस के चलते क्या हो रहा है कि लोग ज़्यादा कंज्यूम और नहीं कर पा रहे हैं, है ना। जो पैसा है उनका वो भी जा रहा है, जो जॉब है वो भी यहाँ पर जा रही है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट बढ़ता जा रहा है। ये सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर आप देखिए 2012-13 5.5, 6.4, 7.4, 8%, 8.3, 7%, 6.1, 4.2, माइनस फाइव टू टेन परसेंट। तो इस तरीके से हमें जो पूरा सिनारियो है वो यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अब देखिए दो मेन कारण है यहाँ पर शार्प जो डिसेलरेशन हमें देखने को मिला है। पहला तो है नॉमिनल जीडीपी ग्रोथ रेट, है ना। ये यहाँ पर क्या है, जितनी भी फिस्कल कैलकुलेशन है कंट्री के वो यहाँ पर क्या हुआ है, भसक गए हैं। मतलब यहाँ पर जो गवर्नमेंट है उनको यहाँ पर रेवेन्यू जो है वो आ नहीं रहा है। मतलब जीएसटी अगर आप देखो तो वो नहीं आ रहा है क्योंकि लोग कुछ खरीद ही नहीं रहे हैं। दूसरी चीज़ क्या है, इनकम टैक्स नहीं आ रहा है क्योंकि लोगों की इनकम यहाँ पर कम हो गई है। गवर्नमेंट सर्वेंट्स को यहाँ पर कम पैसा दिया जा रहा है, तो फिर बाकी जो प्राइवेट कंपनी है उनका आप सोच ही लीजिए।
दूसरी चीज़ है सब्सटेंशियल डिसेलरेशन जो है वो नॉमिनल जीडीपी ग्रोथ जो है वो यहाँ पर रिफ्लेक्ट करता है कि गवर्नमेंट की जो फिस्कल मार्क्समैनशिप है, मतलब यहाँ पर हम समझ सकते हैं कि जो गवर्नमेंट है वो अब यहाँ पर जो इकोनॉमिक ग्रोथ डिसेलरेशन है उसका मैग्नीट्यूड यहाँ पर समझ नहीं पा रहा है कि किस तरीके से यहाँ पर डीग्रोथ हो रही है, कितनी डीग्रोथ हो रही है। क्योंकि जिस तरीके से हमारा जब डिमोनेटाइजेशन हुआ था उस टाइम पर सबसे ज़्यादा वर्स अफेक्टेड जो इनफॉर्मल इकोनॉमी देखने को मिली थी और 90% जो एम्प्लॉयमेंट है वो हमें इनफॉर्मल इकोनॉमी में देखने को मिलती है। उसी तरीके से यहाँ पर भी आप देखोगे इनफॉर्मल इकोनॉमी जो है वो हार्ड हिट हुई है, इनफॉर्मल इकोनॉमी सबसे ज़्यादा हिट हुई है और इसका जो निवारण है, इसका जो एक आइडिया है वो गवर्नमेंट लगा ही नहीं पा रही है कि कितना यहाँ पर कम हो पाया है, कितना यहाँ पर कम हो रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। यहाँ पर आप देखिए जो डिसेलरेशन ग्रोथ है किस तरीके से हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जो हमने यहाँ पर देखा था 5.5, 6.4, 7.4, 8, 8.3, यहाँ से फिर नीचे गिरना जो शुरू हुआ 7, 6.1, 4.2, तो यहाँ पर रिवाइज जो है वो किया गया है और इतना कम यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर आप देखिए तो रिपीटेडली और यूनानिमसली यहाँ पर आर्ग्यू किया जा रहा है कि गवर्नमेंट जो है वो यहाँ पर जॉब्स क्रिएट नहीं कर पा रही है। अगर यहाँ पर जॉब्स क्रिएट हो जाए तो क्या होगा, जॉब्स क्रिएट हो गए तो बट ऑब्वियस है कि यहाँ पर लोगों के पास पैसा आएगा, लोगों के हाथ में पैसा आएगा तो लोग कंज्यूम करेंगे, लोग कंज्यूम करेंगे तो हमारी इकोनॉमी जो है वो ऊपर जाएगी। लेकिन यहाँ पर जो जॉब्स है वही क्रिएट नहीं हो पा रहे हैं। मैन्युफैक्चरिंग जो है उसके ग्रोथ यहाँ पर बहुत ज़रूरी है अगर हमें जॉब्स का क्रिएशन करना है तो। अगर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है वो ग्रो ना हो, देखिए तीन सेक्टर होते हैं, एग्रीकल्चर सेक्टर है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, सर्विस सेक्टर है। हमारे यहाँ पर सबसे ज़्यादा सर्विस सेक्टर जो है वो देखने को मिलता है, सबसे ज़्यादा जीडीपी में कंट्रीब्यूशन सर्विस सेक्टर का होता है। और दूसरा अगर देखा जाए एग्रीकल्चर का, मैन्युफैक्चरिंग जो है हमारे यहाँ पर इतनी ज़्यादा पनपी नहीं है। और ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट कहाँ लगती है सर्विस सेक्टर में। आप देखिए कि एक मतलब चार अगर काम हो कि पीपीटी देखना है, उसी के साथ साथ वीडियोस अपलोड करना है, उसी के साथ साथ वीडियोस का प्रॉपर देखना है, एनालिसिस करना है किस तरीके से चल रहा है, और फिर फोर्थ है कि, अ, जो भी वहाँ पर जो छोटी मोटी चीज़ें होगी, कंप्यूटर की चीज़ें होगी, वो करनी है। अब यहाँ पर चार लोगों को एम्प्लॉय करना, उसके बजाय एक इंसान एक को भी एम्प्लॉय कर सकता है, है ना। सर्विस सेक्टर में क्या होता है, इस तरीके से भी चीज़ें हमें देखने को मिलती है। और सर्विस सेक्टर में हमने ऑलरेडी बहुत अच्छा परफॉर्म कर लिया है, लेकिन अगर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ को बढ़ाना है अब, ये क्योंकि सैचुरेट हो चुका है, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ को बढ़ाना है तो हमें मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है उसमें यहाँ पर हाथ आजमाना पड़ेगा, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को और आगे लेकर जाना पड़ेगा। अब यहाँ पर अगर हम बात करें तो together with services manufacturing growth यहाँ पर हमें देखने को मिलता है मिलियंस जो है यहाँ पर डिपेंडेंट है एग्रीकल्चर पर, लेकिन अगर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को अगर हम बढ़ाते हैं तो हमें उस तरफ शिफ्ट हमें देखने को मिल सकता है। तो जितना ज़्यादा हम यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की तरफ जाएंगे उतना ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटी जो है बढ़ती जाती है। अगर इंडिया को यहाँ पर जॉब्स क्रिएट करने हैं, वेल पेइंग जॉब्स क्रिएट करने हैं, तो फिर यहाँ पर हमें डेमोग्राफिक डिविडेंड का अगर इस्तेमाल करना है तो फिर हमें यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ जो है वो यहाँ पर करना बहुत ज़रूरी है।
और कोविड की वजह से अगर देखोगे आप तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है सबसे ज़्यादा हार्ड हिट हुआ है, सबसे ज़्यादा, क्योंकि एग्रीकल्चर जो है वो चल रहा है, जो सर्विस सेक्टर है वो वर्क फ्रॉम होम चल रहा है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर ठप बैठा हुआ है। तो यहीं पर सबसे ज़्यादा स्ट्राइक जो है वो हमें देखने को मिला है। यहाँ पर आप देखिए मैन्युफैक्चरिंग आप देखो तो कितना देखने को मिल रहा है, quarter one three percent, quarter two zero minus zero point six percent, quarter three minus zero point eight percent, quarter four minus one point four percent. उसी के साथ साथ यहाँ पर आप देखिए जो एडवांस एस्टिमेटेड है, है ना, किस तरीके से हमें जो आंकड़े हैं वो देखने को मिल रहे हैं। आप सबसे वर्स्ट हिट देखिए, सबसे वर्स्ट हिट यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग कंस्ट्रक्शन हमें देखने को मिल रहा है। एग्रीकल्चर जो है वो तो अभी भी चल रहा है, एग्रीकल्चर लॉकडाउन में भी चल रहा है, लेकिन बाकी जो चीज़ें हैं मैन्युफैक्चरिंग बोलिए, कंस्ट्रक्शन बोलिए, ये सब ठप पड़ी हुई है। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करते हैं आरबीआई बॉन्ड्स के बारे में। आरबीआई बॉन्ड यहाँ पर डिसकंटिन्यू कर रही है। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है वो ये है कि आरबीआई अपनी मॉनेटरी पॉलिसीज के जरिए जो रेपो रेट है उसे कंटिन्यूअसली कम करता जा रहा है, कंटिन्यूअसली कम कर रहा है। आप यहाँ से देख सकते हो, यहाँ से शुरू हुआ था तो अब यहाँ पर फोर परसेंट तक हम यहाँ पर आ चुके हैं, फोर परसेंट पर हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। उसी के साथ साथ यहाँ पर जब कट हुए हैं तो बट ऑब्वियसली इसका कारण क्या है? इसका कारण है लोगों के हाथ में पैसे पहुंचाना। लोगों के हाथ में पैसे कैसे पहुंचेंगे? रेपो रेट कम हो रहा है, इसका मतलब है, कई बार मैंने ये जो कॉन्सेप्ट है आपको एक्सप्लेन किया है, इसलिए कॉन्सेप्ट में नहीं जाऊंगा। रेपो रेट यहाँ पर कम हो रहा है, इसका मतलब है कि यहाँ पर जो बैंक्स है अपने ब्याज दर कम करेगी, बैंक अपने ब्याज दर कम करेगी तो लोग ज़्यादा ज़्यादा लोन लेंगे, लोग ज़्यादा लोन लेंगे तो घर पे रखने के लिए तो लेंगे नहीं कि वाह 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 हमारे पास पैसा पड़ा हुआ है, ऐसा थोड़ी लेंगे नहीं, वो काय के लिए लेंगे तो वो कुछ ना कुछ चीज़ खरीदने के लिए लेंगे, चीज़ खरीदेंगे तो यहाँ पर क्या होगा, जो कंजम्पशन है वो इंक्रीज होगा, कंजम्पशन इंक्रीज होगा तो हमारी इकोनॉमी जो है वो ऊपर जाएगी। ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। अब यहाँ पर जो बॉन्ड्स है, बॉन्ड यहाँ पर क्या किया गया है, discontinued 7.75% saving taxable bonds 2018 में जो लाए गए थे, अब उसे यहाँ पर डिसकंटिन्यू कर दिया गया है। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है बॉन्ड होते क्या है वो समझना। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जैसे बोल रहा है कि बॉन्ड में डालूंगा 10 दिन में पैसा डबल, मतलब यहाँ पर बॉन्ड जो है वो खरीद लूंगा और 10 दिन में पैसा डबल हो जाएगा, लेकिन उसमें ये बोल रहा है कभी हवेली पर आओ एक दिन में डबल कर देंगे। <laughs> तो यहाँ पर बेसिकली देखिए बॉन्ड क्या होता है, यहाँ पर गवर्नमेंट जो है उन्होंने क्या किया है, उन्होंने एक बॉन्ड जो है वो इशू किया है। बॉन्ड की फेस वैल्यू है हंड्रेड रुपीज़, मतलब सौ रुपये में बॉन्ड खरीदी है। फिर उसके बाद इसकी मैच्योरिटी पीरियड है, मैच्योरिटी पीरियड कितनी है, एक साल की, एक वन ईयर की इसकी मैच्योरिटी पीरियड है। वन ईयर की मैच्योरिटी पीरियड जो है वो खत्म अगर हो जाती है, उसके बाद क्या होगा, इसने जो सौ रुपये में खरीदा था अगर दस परसेंट मिल रहा है तो मतलब इसे कितने मिलेंगे, एक सौ दस रुपये जो है वो वापस मिल जाएंगे। ये होता है बॉन्ड, ठीक है। मतलब ये जो है ये सरकार के पास पैसे आ जाएंगे, इसके पास बॉन्ड आ जाएगा और फिर उसके बाद ये क्या होगा, ये इसे एक सौ दस रुपये जो है ये मतलब ये सौ रुपये देगा सरकार को, सरकार इसे मैच्योरिटी के बाद एक सौ दस रुपये जो है वो दे देगी।
इस तरीके से बॉन्ड्स होते हैं। अब मोस्टली क्या होता है कि जब भी इकोनॉमी अच्छा परफॉर्म नहीं करती है तो लोग क्या करते हैं, सेविंग्स में इंट्रोड्यूस कर देते हैं, सेविंग्स में इन्वेस्ट कर देते हैं कि भाई मैं इसमें इन्वेस्ट करूंगा, गोल्ड में इन्वेस्ट करूंगा, रियल एस्टेट में करूंगा, इसमें। अब रियल एस्टेट जो है वो भी पीछे जा रहा है, इसलिए लोग जो है रियल एस्टेट में नहीं करना चाह रहे, कम जो लिक्विड हो उसमें करना चाह रहे हैं। अब उसमें भी वो सट्टा नहीं लगाना चाह रहे हैं, इसलिए जो ये है बॉन्ड्स होते हैं उसमें आपको परफेक्टली 110 मिलेंगे ही मिलेंगे। इसमें ऐसा नहीं होता है कि आपको 90 मिल जाएंगे, 80 मिल जाएंगे, इसमें आपको 110 ही मिलेंगे। तो लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं। अब ऐसे सिनेरियो में क्या होता है कि लोग जब इन्वेस्ट करेंगे तो लोगों के हाथ में पैसे ही पहले ही कम है, मतलब पहले ही यहाँ पर हज़ार रुपये हैं और हज़ार रुपये पूरे इसमें इन्वेस्ट कर देंगे, इनके हाथ में कुछ बचेगा नहीं। फिर यहाँ पर एक कंजम्पशन कर पाएंगे, कुछ चीज़ें खरीद पाएंगे क्या? नहीं खरीद पाएंगे। चीज़ें नहीं खरीद पाएंगे तो इंडस्ट्रीज़ को वैसे ही नुकसान होगा। इसलिए गवर्नमेंट चाह रही है कि लोगों के हाथ में ज़्यादा ज़्यादा पैसा जो है वो पड़ा रहे। लोगों के हाथ में पैसा रहेगा तो बट ऑब्वियस है कि लोग ज़्यादा खरीदी करेंगे, अपने हाथ में रखेंगे नहीं, खरीदी करेंगे तो सरकार को जीएसटी मिलेगा, जो इंडस्ट्रीज़ है उनको पैसा मिलेगा, प्रॉफिट मिलेगा, और इस तरीके से जो हमारी इकोनॉमी है वो रिवाइव हो सकती है। इसलिए 7.75% जो यहाँ पर बॉन्ड्स है इशू किए गए थे जैन 10 2018 को। और फिर उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद ये जो है टैक्सेबल बॉन्ड्स थे, ठीक है, ध्यान में आपको रखना है टैक्सेबल बॉन्ड्स थे, ओके। एक बॉन्ड जो है वो उसकी कीमत 1000 थी, उसी के साथ साथ कोई इन्वेस्टमेंट करने की मिनिमम लिमिट नहीं थी कि कितना भी आप इन्वेस्ट कर सकते हो। और फिर 7 साल का लॉकडाउन पीरियड था, लॉकडाउन नहीं सॉरी लॉक इन पीरियड था। और फिर उसके बाद यहाँ पर क्या होता है, लॉक इन पीरियड मतलब 7 साल के बाद आपको यहाँ पर जो पैसे हैं वो मिल जाएंगे। और ये टैक्सेबल था, मतलब आपको इसमें टैक्स जो है वो भी पे करना पड़ता था, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या हुआ, लोग ज़्यादातर इसमें इन्वेस्ट करेंगे, लोग इसमें ही इन्वेस्ट करेंगे और कंजम्पशन करेंगे नहीं। तो इससे क्या हुआ कि भैया ये बंद ही कर दो, इससे बेटर है कि लोगों के हाथ में पैसा रहेगा। और आप देखोगे तो स्मॉल सेविंग्स जो है, स्मॉल सेविंग स्कीम्स जो है, जितनी भी स्मॉल सेविंग स्कीम्स हैं उस सब में जो इंटरेस्ट रेट है वो कम किया जा रहा है, एफडी में इंटरेस्ट रेट कम किया जा रहा है। उसका कारण क्या है कि लोग यहाँ पर पैसा इन्वेस्ट ना करें, लोग यहाँ पर चीज़ें खरीदे। तो यहाँ पर क्या है, लोगों को डिमोटिवेट करना है इन्वेस्ट करने के लिए और लोगों को मोटिवेट करना है चीज़ें खरीदने के लिए, जिससे कि हमारी इकोनॉमी जो है वो आगे बढ़ेगी। तो ये पूरा सार हमें इस चीज़ का जो है वो देखने को मिलता है। गवर्नमेंट जो है अब उन्होंने इस बॉन्ड को विड्रॉ कर लिया और इसका मतलब क्या है, अब यहाँ पर आ, सिर्फ जो फ्रेश यहाँ पर आएंगे उनके लिए यहाँ पर सीज हुआ है, ठीक है। जिन्होंने पहले इन्वेस्ट किया ऐसा नहीं है कि अब उनका लीगल टेंडर नहीं रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। चलिए नेक्स्ट इस पर बढ़ते हैं। Filling the absence, filling the absence क्या है, कंट्री में माइग्रेंट वर्कर जो है उनकी बहुत ही बुरी अवस्था चल रही है। इकोनॉमिक एक्टिविटी जो है यहाँ पर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं माइग्रेंट वर्कर्स, लेकिन फिर भी अब यहाँ पर उनकी ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस जो है वो हमें देखने को मिल रहे हैं। अकॉर्डिंग टू सेंसस 2011, 454 मिलियन माइग्रेंट जो है इंडिया में वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं।
अब यहाँ पर आप देखोगे तो माइग्रेशन जो है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। एक्सेलरेशन जो है of migration particularly pronounced for females, है ना, ट्वाइस हमें रेट जो है मेल माइग्रेंट्स का देखने को मिल रहा है। मतलब जितने मेल माइग्रेंट्स यहाँ पर माइग्रेट कर रहे हैं उससे ट्वाइस हमें फीमेल माइग्रेंट जो है वो हमें देखने को मिल रही है। और उसी के साथ साथ यहाँ पर स्टेट्स हो, यूनियन टेरिटरीज हो, अब यहाँ पर एडवाइस किया जा रहा है कि वो यहाँ पर क्या करेंगे, माइग्रेंट वर्कर जो है फिर से यहाँ पर घर पर जा रहे हैं। और उसी के साथ साथ अब यहाँ पर जो स्टेट्स है, यूनियन टेरिटरीज है, वो यहाँ पर एडवाइस कर रहे हैं कि काम जो है हम आपको देंगे अगर आप घर पर भी जाते हो, क्योंकि उनको काम मिलना ज़रूरी है भाई साहब, काम नहीं मिलेगा तो प्रॉब्लम होगा। और अगर कोई मुंबई से बिहार जाता है, उसके पास काम नहीं होगा तो पैसे ही नहीं आएंगे, है ना, लोगों के हाथ में पैसे देना ज़रूरी है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, बिहार में अगर वो जा रहे हैं तो स्टेट्स हो, यूनियन टेरिटरीज हो, वो बोल रहे हैं कि भैया हम तुमको काम देंगे। वो कहाँ से देंगे, तो एक है मनरेगा। मनरेगा जो है उसमें हम पैसा जो है वो प्रोवाइड कर रहे हैं आपको। अब मनरेगा में अलोकेट किए गए हैं एडिशनल फोर्टी थाउजेंड करोड़ रुपीज़। अब इसके ज़रिए पैसा जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा। लेकिन मनरेगा की भी प्रॉब्लम्स हमें पता है, जैसे कि जो डिमांड और सप्लाई है उसमें प्रॉब्लम्स हो रहे हैं। डिमांड जो है वो यहाँ पर बढ़ती जा रही है, सप्लाई जो है वो यहाँ पर बढ़ता जा रहा है, डिमांड कम होती जा रही है। मतलब जो वर्कर्स है उनकी डिमांड कम हो रही है, लेकिन सप्लाई जो है माइग्रेंट वर्कर्स का वो बढ़ता जा रहा है। अब तो यहाँ पर और ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब यहाँ पर क्या है, मेजर जो है वो लिए जाने चाहिए जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को यहाँ पर लाइवलीहुड जो है प्रोवाइड की जा सके, है ना, जिसमें वाटर कंजर्वेशन एसेट्स होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती है कि हम यहाँ पर लोगों को क्या करें, लोगों को हम यहाँ पर जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा यहाँ पर हम जो मेजर्स है वो प्रोवाइड कर सके। अब यहाँ पर आप देखिए, सबसे पहली चीज़ हम यहाँ पर क्या-क्या कर सकते हैं, तो सबसे पहली चीज़ ये है कि हमें यहाँ पर जो कंस्ट्रक्शन वर्कर वेलफेयर बोर्ड है हर स्टेट में वो यहाँ पर बनाना चाहिए। वो अगर हम यहाँ पर रीओरिएंट करते हैं, उसका जो वर्किंग है, ये जो कंस्ट्रक्शन वर्कर वेलफेयर बोर्ड है हर स्टेट में उसका जो वर्किंग है अगर हम उसे रीओरिएंट करते हैं तो यहाँ पर फ़ायदा जो है वो हो सकता है। सोशल सिक्योरिटी जो है वो यहाँ पर प्रोवाइड की जा सकती है माइग्रेंट वर्कर्स को, ठीक है। यहाँ पर फंड जो है प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज होना बहुत ज़रूरी है। और उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर आप देखोगे मेजर स्टेट्स में जो माइग्रेंट्स है, ठीक है, जो माइग्रेंट यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं, अगर हम उन्हें प्रॉपर सोशल सिक्योरिटी प्रोवाइड करें, क्योंकि अभी आप देखोगे तो काम खत्म तो यहाँ पर इज्जत खत्म, पैसा खत्म, सब कुछ खत्म। लेकिन अगर हम यहाँ पर सिक्योर-, सोशल सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं तो फिर यहाँ पर बेनिफिट जो है इनका हो सकता है, ठीक है। दूसरा यहाँ पर हमें देखने को मिलता है comprehensive database of migrant workers. हमें बहुत ज़रूरी है यहाँ पर बनाना कॉम्प्रिहेंसिव डाटाबेस जो है माइग्रेंट वर्कर का, नहीं तो फिर यहाँ पर क्या होगा, अच्छा कितने माइग्रेंट वर्कर है, एक हज़ार है, लेकिन चल रहे कितने, एक लाख चल रहे हैं, तो ये प्रॉब्लम्स यहाँ पर क्रिएट होते हैं। इमीडिएट स्टार्टिंग पॉइंट अगर देखी जाए मनरेगा एनरोलमेंट की फिस्कल ईयर में, तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि एडिशनल पैसा जो है यहाँ पर दिया जाना चाहिए, जो माइग्रेंट लेबरर्स हैं उनके लिए एडिशनल पैसा जो है अलोकेट किया जाना चाहिए। और उसी के साथ साथ यहाँ पर जो प्रधानमंत्री जनधन योजना है वो भी यहाँ पर एक्सटेंसिवली यहाँ पर रेमिटेंस ट्रांसफर जो है वो देखा जा सकता है, ठीक है। एक्सटेंसिवली यहाँ पर लोगों के सीधे अकाउंट में जो है पैसे ट्रांसफर किए जा सकते हैं, सीधे चलो आओ काम करो पैसे लो, आओ काम करो पैसे लो, आओ काम करो पैसे लो। लेकिन एक आर्टिकल में हमने ये भी देखा था कि उनके कैश जो है वो भी प्रोवाइड करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि ये लोग जाकर बैंक अकाउंट जो है उसमें से ही जाकर पैसा निकालेंगे, इसलिए कैश जो है वो भी उनको प्रोवाइड करना बहुत ज़रूरी है।
टाइम यहाँ पर आ चुका है कि हमें यहाँ पर जो माइग्रेंट लेबरर्स हैं इंडिया में उनको यहाँ पर प्रॉपर तरीके से रेगुलेट करना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पर इंटरस्टेट माइग्रेंट वर्कर एक्ट जो है 1979 का, इंटरस्टेट माइग्रेंट यहाँ पर किस तरीके से माइग्रेट होते हैं थ्रू कॉन्ट्रैक्टर। तो यहाँ पर कॉन्ट्रैक्टर क्या करता है कि कितने हैं तुम्हारे पास, हमारे पास है 10, लेकिन एक्चुअल में होते कितने हैं 100, है ना। तो यहाँ पर ये प्रॉब्लम होता है, कॉन्ट्रैक्टर को पैसा दे दिया जाता है, यहाँ पर एक्सप्लॉइट करता है। तो ये सारे प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिलते हैं। तो ये जो लॉज है ये सीरियस चैलेंज क्रिएट करते हैं एक स्टेबल एम्प्लॉयमेंट देने के लिए, जो सोशल सिक्योरिटी है वो प्रोवाइड करने के लिए। और इसीलिए यहाँ पर बहुत ज़रूरी है कि हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, डिजिटल टेक्नोलॉजी के थ्रू जो भी चीज़ें हैं वो प्रॉपर तरीके से लानी पड़ेगी। मतलब जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं उनको, उनके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन डिजिटल प्लेटफॉर्म है यार, सब कुछ वहाँ पर एनरोल हो जाता है। मतलब यहाँ पर अटेंडेंस जो है अंगूठा लगाने से होती है, मतलब पहले अंगूठा लगाने पर अंगूठा छाप बोला जाता था, इलिटरेट बोला जाता था। अब यहाँ पर जितने पढ़े लिखे ज़्यादा होंगे उतने यहाँ पर अंगूठा लगा रहे हैं। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर डिजिटल टेक्नोलॉजी जो है उसका इस्तेमाल तो है वो करना ही पड़ेगा। ये बहुत ज़रूरी चीज़ है यहाँ पर कि हम यहाँ पर क्या करें, हमारे डिजिटल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें। अब नेक्स्ट यहाँ पर हमें देखने को मिलता है जीएसटी जो है वो यहाँ पर, अ, नॉन एसेंशियल आइटम्स जो है उस पर देखने को नहीं मिल सकती है। नहीं तो क्या है, नॉन एसेंशियल आइटम जो है उस पर जीएसटी हाइक हो सकती थी, क्योंकि गवर्नमेंट को बहुत नुकसान हो रहा है। गवर्नमेंट के पास पैसा कैसे आता है, एक तो डायरेक्ट टैक्सेस, हम एकदम लेमन इसमें समझते हैं डायरेक्ट टैक्सेस, और दूसरा है इनडायरेक्ट टैक्सेस। इनडायरेक्ट टैक्स मतलब जीएसटी। अब यहाँ पर डायरेक्ट टैक्सेस भी नहीं हो पा रहा है, इनडायरेक्ट टैक्सेस भी नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पर क्या है, सरकार क्या कर सकती है, जो जीएसटी है उसे बढ़ा दे जिससे कि उनके पैसे जो है आना बढ़ जाए। लेकिन उनको पता है भैया हम पैसे बढ़ा देंगे तो यहाँ पर इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा, लोगों के हाथ में पहले ही पैसा नहीं है, चंदी पड़ जाएगी। तो इसलिए क्या है, जीएसटी जो है वो यहाँ पर हाइक नहीं कर सकते हैं नॉन एसेंशियल आइटम्स पर। यहाँ पर इस पूरी न्यूज़ आर्टिकल में से हमारे लिए स्टैटिक पोर्शन जरूरी होता है। देखिए एक लेक्चर में लेके आऊँगा किस तरीके से आपको न्यूज़पेपर पढ़ना है, नहीं तो हम क्या है ये पढ़ते बैठेंगे, इसमें से कुछ आपको निकलेगा नहीं। इंपॉर्टेंट ये होता है, जीएसटी काउंसिल इंपॉर्टेंट है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी अंडर आर्टिकल 279 ए। यहाँ पर जो यूनियन है, स्टेट गवर्नमेंट उनको रिकमेंडेशंस प्रोवाइड करती है गुड्स एंड सर्विस टैक्स पर, और उसी के साथ साथ जीएसटी काउंसिल जो चेयर्ड किया जाता है यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा, और ये से एक फेडरल बॉडी जो है वो कंसिडर किया जाता है सेंटर और स्टेट दोनों के लिए। अब यहाँ पर आप देखोगे वोटिंग स्ट्रक्चर जो है वो कुछ इस प्रकार का है कि हमें जो सेंटर है उसका वन थर्ड देखने को मिलता है टोटल, और स्टेट का देखा जाए टू थर्ड जो है वो हमें देखने को मिलता है, ठीक है। और उसी के साथ साथ यहाँ पर जो इकोनॉमिक सर्वे 17-18 का, उसने यहाँ पर जीएसटी काउंसिल जो है उसकी कोऑपरेटिव फेडरलिज्म टेक्नोलॉजी के लिए यहाँ पर उसको ये किया था। तो इस तरीके से हमें ये जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, खास इंपॉर्टेंट चीज़ ये इतनी है, ठीक है, जीएसटी काउंसिल के बारे में। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर पता रहना बहुत ज़रूरी है। चलिए यहाँ पर हम बात करते हैं अभी हमारे मैप बेस्ड एक्सरसाइज के बारे में। तो इस, इस, अ, जो, अ, कंट्री है उस तरफ जाने की कोशिश करते हैं। तो ये हमारी खूबसूरत धरती, हम जूम करते हैं तो हमें भारत जो है वो देखने को मिलता है। अब उस कंट्री तक जाने के लिए हमें यहाँ पर अफ्रीका में आना पड़ेगा और अफ्रीका में आने के बाद यहाँ पर जूम करना पड़ेगा, तब जाकर हमें वो कंट्री जो है वो देखने को मिलेगी। तो ये है वो कंट्री जो मैंने आपसे मैप में पूछी थी। हमारे वीडियो का एंड, वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो आप शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।